हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Targetpur में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे झारखंड जीके का 100 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को, झारखंड जीके का मोस्ट एक्सपेक्टेड 100 क्वेश्चन को देखेंगे। 100 क्वेश्चन सीरीज का आज पार्ट 12 है। 100 क्वेश्चन सीरीज का आज पार्ट 12 है। इससे पहले पार्ट 11 तक अपलोड हो चुका है, जो नहीं देखे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आ तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अभी आप लोग जितना भी क्वेश्चन देखिएगा, Targetpur JPSC paper two test series का क्वेश्चन है। Targetpur प्रत्येक संडे सुबह सात बजे से इस टेस्ट का आयोजन करता है। अभी तक कुल अभी तक कुल तेरह टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। अभी तक कुल तेरह टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। कल संडे है, कल टेस्ट नंबर फोर्टीन है। यदि किसी को भाग लेना है, यदि इस टेस्ट में किसी को भाग लेना है तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। Nine six three one nine two six two two zero, छियानवे इकतीस बानवे बासठ बीस। कल टेस्ट नंबर फोर्टीन है। यदि किसी को कंप्लीट टेस्ट का पीडीएफ चाहिए, जितना भी टेस्ट हो चुका है उसका पीडीएफ किसी को चाहिए तो वही व्हाट्सअप नंबर है, या तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग संपर्क कर सकते हैं, कंप्लीट टेस्ट का पीडीएफ मिल जाएगा। क्योंकि जितना भी Practice set बाजार में आप लोग देखिएगा, कोई भी Practice set सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है, लेकिन Targetpur का यदि Practice set खरीदते हैं, जितना भी टेस्ट हो, हो चुका है उसका पीडीएफ लेते हैं, तो सभी Practice set में, सभी सेट में एकदम हूबहू सिलेबस को फॉलो किया गया है, एकदम हूबहू पेपर टू का जो सिलेबस है उसे फॉलो किया गया है। यदि आप कंप्लीट टेस्ट का पेपर ले लेते हैं तो यकीन मानिए कि आपका प्रिपरेशन में चार चांद लग जाएगा। पंद्रह सेट मिलेगा, पंद्रह सेट में पंद्रह सौ क्वेश्चन आपको नजर आएगा और सभी क्वेश्चन एक से एक क्वालिटी का। तो लेट नहीं करते हुए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, मुंडा शासन व्यवस्था में पड़हा पंचायत का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? देखिए, मुंडा शासन व्यवस्था में पड़हा पंचायत का जो सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है, ऑप्शन देख लीजिए, और ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा पड़हा राजा। कौन हो जाएगा? पड़हा राजा। चलिए आगे देखते हैं। दो नंबर में देखिए, नागवंशी लोग अपने गांव में किसे बसाते थे? नागवंशी लोग अपने गांव में किसे बसाते थे? लोहार, कुम्हार, तूरी, इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी। नागवंशी लोग अपने गांव में लोहार को भी, कुम्हार को भी और तूरी को भी बसाते थे। चलिए आगे देखते हैं। निम्न में किस शासन व्यवस्था में पाहन को दी जाने वाली भूमि पहनई भूमि कहलाती है? निम्न में किस शासन व्यवस्था में पाहन को दी जाने वाली भूमि पहनई भूमि कहलाती है? ऑप्शन देख लीजिए, मुंडा शासन व्यवस्था, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था, नागवंशी शासन व्यवस्था और मांझी परगना शासन व्यवस्था। तो इनमें से चार ऑप्शन में कौन सा सही हो जाएगा? तीन नंबर का देखिए option number B, option number B Padha panchayat शासन व्यवस्था। देखिए पाहन को दी जाने वाली भूमि को पहने भूमि किस शासन व्यवस्था में कहा जाता है? तो पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था। चलिए आगे देखते हैं, फोर नंबर में मांझी परगना शासन व्यवस्था के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? मांझी परगना शासन व्यवस्था के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? देखिए यहाँ पर चार कथन दिया गया, इनमें से कौन सा कथन असत्य है? शासन व्यवस्था लोकतांत्रिक थी, तो ये सही कथन है। देखिए फोर नंबर का ऑप्शन नंबर ये सही है। उसके बाद देख लेते हैं टू में देखिए, बी में देखिए, रूल्स रूल्स के आधार पर इस शासन व्यवस्था को कानूनी मान्यता प्रदान किया गया, ये भी सही है। मांझी परगना सॉरी मांझी को प्रशासनिक और न्यायिक अधिकार प्राप्त है, ये भी सही है। तो देखिए इनमें से सभी ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। मांझी परगना शासन व्यवस्था में देखिए कौन सा असत्य है, एक भी असत्य नहीं है, जो तीनों कथन है सभी सही है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए फाइव नंबर, मुंडा मान की शासन व्यवस्था के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सत्य है? मुंडा मान की शासन व्यवस्था के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सत्य है? देखिए गांव का प्रधान मांझी कहलाता है, यह तो गलत है। बारह से अठारह गांवों को मिलाकर पड़हा का निर्माण किया जाता है, यह भी गलत है। दिवरी गांव का धार्मिक प्रधान होते हैं, देखिए यह सही है। महतो मुंडा के सहयोगी होते हैं, ये भी गलत है। तो फाइव नंबर में क्वेश्चन क्या था, मुंडा मान की शासन व्यवस्था में, मुंडा मान की शासन व्यवस्था के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए कौन सा कथन सत्य है, दिवरी गांव के धार्मिक प्रधान होते हैं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए ढोकलो सोहर शासन व्यवस्था में कितने वर्षों में ढोकलो सोहर का चयन किया जाता है? तो कितने वर्षों में किया जाता है, आप लोग याद रखिएगा कितने वर्षों में किया जाता है, तीन वर्षों में। देखिए सेवन नंबर में माल पहाड़िया जनजाति की स्वशासन व्यवस्था में ग्राम पंचायत का प्रधान मांझी की सहायता निम्न में कौन करता है? तो देखिए मांझी की सहायता कौन करता है, गोड़ाइत, दीवान, ये बी और महतो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये और बी दोनों, गोड़ाइत भी और दीवान भी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, खरवार जनजाति के जातीय पंचायत व्यवस्था में, देखिए खरवार जनजाति के जातीय पंचायत व्यवस्था में पंचायत के प्रमुख को क्या कहा जाता है? देखिए एट नंबर का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, क्या कहा जाता है, मुखिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मुखिया। चलिए आगे देखिए नाइन नंबर में निम्न में कौन सा कथन झारखंड के सदान के संदर्भ में असत्य है? देखिए मुख्य पेशा कृषि है, सही है। जातिगत दृष्टि से दो भागों में बांटा गया, सही है। महामारी से बचने के लिए मनसा देवी की पूजा करते हैं, ये गलत है। शीतला देवी का पूजा करते हैं। देखिए सदान लोग महामारी से बचने के लिए शीतला देवी की पूजा करते हैं। और भाषा देखिए सदारी या सदानी कहा जाता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में किस जनजाति के वैवाहिक रस्म रिवाज में जयमाला का प्रथा प्रचलित है? देखिए निम्न में किस जनजाति के वैवाहिक रस्म रिवाज में जयमाला की प्रथा प्रचलित है? तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खोड़ जनजाति में। कौन से जनजाति में? खोड़ जनजाति में। देखिए निम्न में कौन झारखंड का पहला छात्र संगठन था? तो झारखंड का पहला छात्र संगठन बिरसा सेवा दल था। कौन था? बिरसा सेवा दल। चलिए आगे देखते हैं, झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन संथाल परगना तथा छोटा नागपुर के कुल कितने जिलों को मिलाकर किया गया था? झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन संथाल परगना तथा छोटा नागपुर के कुल कितने जिलों को मिलाकर किया गया था? तो देखिए बारह नंबर का ऑप्शन आप लोग देख लीजिए और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अट्ठारह जिला। कुल कितने जिला? अट्ठारह जिला को मिलाकर झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन किया गया था।
तेरह, किस विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने हड़िया पर पुतचई कर लगाया? तो कौन सा विद्रोह हो जाएगा? ऑप्शन देख लीजिए और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कोल विद्रोह। कौन सा विद्रोह है? कोल विद्रोह। चलिए आगे देख लेते हैं। चुआर विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? देखिए चुआर विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो देखिए सिंहभूम में, मानभूम में, बड़ाभूम और पंचेत, इन सभी में चुआड़ विद्रोह हुआ था। आप लोग याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर 14 क्या है, चुआर विद्रोह किन क्षेत्रों में हुआ था? तो सिंहभूम में, मानभूम में, बड़ाभूम और पंचेत में हुआ था। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15, जयपाल सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? देखिए जयपाल सिंह का जन्म कहाँ हुआ था, ऑप्शन देख लीजिए। और जयपाल सिंह का जन्म कहाँ हुआ था, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी, खुट्टी में हुआ था। कहाँ हुआ था? खुट्टी में। पोटो सरदार ने किस क्षेत्र के लोगों को एकजुट करके कई अंग्रेज सैनिकों की हत्या कर दी? देखिए पोटो सरदार मुंडा जनजाति के थे, पिछला jpsc में पूछा गया था पोटो सरदार का संबंध किस जनजाति से है, तो याद रखिएगा मुंडा जनजाति से। तो पोटो सरदार ने किस क्षेत्र के लोगों को एकजुट करके कई अंग्रेज सैनिकों की हत्या कर दी? तो याद रखिएगा सिंहभूम क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र है? सिंहभूम क्षेत्र के लोगों को एकजुट करके कई अंग्रेजों सैनिकों की हत्या कर दी। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17। देखिए किस जनजाति में 9 वर्षों पर रसनावा नामक पर्व का आयोजन होता है? किस जनजाति में 9 वर्षों पर रसनावा नामक पर्व का आयोजन किया जाता है? तो 17 का ऑप्शन देख लीजिए और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बेगा जनजाति। चलिए आगे देखते हैं किस जनजाति में बाल विवाह को श्रेष्ठ माना जाता है? किस जनजाति में बाल विवाह को श्रेष्ठ माना जाता है? तो 18 नंबर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, खरवार जनजाति में बाल विवाह को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। चलिए आगे देखते हैं 19 नंबर, निम्न में किस जनजाति के लोगों को मुगल काल में चुहाड़ कहा जाता है? निम्न में किस जनजाति के लोगों को मुगल काल में चुहाड़ कहा जाता था? तो याद रखिएगा कौन सा जनजाति है? देखिए भूमिज जनजाति। कौन सा जनजाति है? भूमिज। आगे देखते हैं बंजारा जनजाति में विधवा विवाह को क्या कहा जाता है? बंजारा जनजाति में विधवा विवाह को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा क्या कहा जाता है? नियोग कहा जाता है। 20 नंबर का ऑप्शन नंबर सी नियोग कहा जाता है। इक्कीस नंबर देखिए किसान और परहिया, किसान और परहिया जनजाति में वधु मूल्य को का क्या कहा जाता है? किसान और परहिया जनजाति में वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो इक्कीस नंबर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये डाली कहा जाता है। चलिए देखते हैं 22 नंबर में तिलमी का किला कहाँ अवस्थित है? तिलमी का किला कहाँ अवस्थित है? तो याद रखिएगा खुट्टी में। कहाँ है? खुट्टी में। संथालों की जंगल लोकगीत है। देखिए संथालों की जंगल लोकगीत है, तो संथालों का जो जंगल लोकगीत है तो याद रखिएगा वीर सेरेन। क्या है? वीर सेरेन, वीर सेरेन। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में किस नृत्य के द्वारा सील की पूजा की जाती है। निम्न में किस नृत्य के द्वारा सील मतलब पत्थर की पूजा की जाती है? तो याद रखिएगा कौन सा नृत्य है? अग्नि नृत्य है। कौन सा नृत्य है? अग्नि नृत्य है। और अग्नि नृत्य एक धार्मिक नृत्य है। चलिए आगे देखते हैं। मांडा पर्व में भोक्ताओं को, मांडा पर्व में भोक्ताओं को दहकते अंगारों पर चलना होता है, जिसे क्या कहा जाता है? उसे फूल खुंडी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फूल खुंडी कहा जाता है। आगे देखिए, तुर्की मेला का आयोजन कहाँ होता है? तुर्की मेला का आयोजन कहाँ होता है? तो आप लोग ऑप्शन देख लीजिए और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चाईबासा। कहाँ होता है? चाईबासा में। निम्न में किसने एनसाइक्लोपीडिया एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका का रचना किया है? निम्न में किसने एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका का रचना किया है? तो ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ पर चार ऑप्शन है और ऑप्शन के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number C, father Hoffman. चलिए आगे देखते हैं। ट्वेंटी एट नंबर, मुंडा स्वयं को होड़को तथा अपनी भाषा को क्या कहते हैं? मुंडा स्वयं को होड़को तथा अपनी भाषा को होड़ जगर कहते हैं। अपनी भाषा को क्या कहते हैं? होड़ जगर कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ट्वेंटी नाइन, पुस्तक द कॉटन सीड के लेखक कौन है? पुस्तक द कॉटन सीड के लेखक कौन है? ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा, काजल आयकत। काजल आयकत पुस्तक द कॉटन सीड के लेखक हैं। चलिए आगे देखते हैं। पुस्तक every time every time it rains के लेखक कौन है? पुस्तक एवरी टाइम it rains के लेखक कौन है? तो थर्टी नंबर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखिए, ऑफ लव एंड पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? ऑफ लव एंड पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो थर्टी वन का क्या हो जाएगा? Option number D, Tuhin Sinha. पुस्तक ऑफ लव एंड पॉलिटिक्स के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा तुहिन सिन्हा। आगे देखते हैं, पुस्तक ओघड़। देखिए ओघड़ किस प्रसिद्ध कवि का रचना है? ओघड़ किस प्रसिद्ध कवि का रचना है? तो याद रखिएगा नीलोत्पल मिला, नीलोत्पल मृणाल। चलिए आगे देखते हैं। थर्टी थ्री, पुस्तक ट्राइबल हीरो, पुस्तक ट्राइबल हीरो शिबू सोरेन के लेखक कौन है? पुस्तक ट्राइबल हीरो शिबू सोरेन के लेखक कौन है? अनुज कुमार सिन्हा। कौन है? अनुज कुमार सिन्हा। चलिए आगे देखते हैं। ट्वेंटी सॉरी थर्टी फोर नंबर में निम्न में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? निम्न में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? एक्स एल आर आई उन्नीस सौ उनचास सही है, एक्स आई एस एस ये भी सही है उन्नीस सौ पचपन, केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान ये देखिए गलत है, ये उन्नीस सौ सैंतालीस होगा, यहाँ उन्नीस सौ अड़तालीस दे दिया गया तो क्या हो जाएगा उन्नीस सौ सैंतालीस, क्या हो जाएगा उन्नीस सौ सैंतालीस। और बिरसा इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी उन्नीस सौ उनचास ये भी सही है, तो चौंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर सी गलत है। चलिए आगे देखते हैं। थर्टी फाइव नंबर में नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय कहाँ है? तो याद रखिएगा पलामू में है। आगे देखते हैं, जनजातीय शोध संस्थान रांची की स्थापना कब हुआ है? जनजातीय शोध संस्थान रांची की स्थापना कब हुआ है? तो आप लोग याद रखिएगा थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर ये उन्नीस तिरपन में। कब हुआ है? उन्नीस सौ तिरपन में। चलिए आगे देखते हैं। नेतरहाट विद्यालय लातेहार की स्थापना किसने किया? लातेहार में नेतरहाट विद्यालय जिसकी स्थापना किसने किया? चार्ल्स नेपियर ने। किसने किया? चार्ल्स नेपियर ने। क्वेश्चन जो है, इस क्वेश्चन का आप लोग को एक कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि नेतरहाट विद्यालय की स्थापना कब किया गया। कमेंट में आप लोग आंसर दीजिएगा, नेतरहाट विद्यालय की स्थापना कब किया गया। चलिए आगे देख लेते हैं। अड़तीस नंबर, निम्न में एक तीरंदाज है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन चार है, इनमें से कौन एक तीरंदाज है बोला गया। तो दीपिका कुमारी है, कोमालिका बारी भी है, रीना कुमारी भी है, तो इनमें से सभी तीरंदाज है। चलिए आगे देख देखिए उनचालीस नंबर में झारखंड में आयोजित चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल में झारखंड के टीम का नेतृत्व किसने किया? तो किसने किया याद रखिएगा, बिमला लकड़ा ने किया। किसने किया? बिमला लकड़ा ने। थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा है, लेकिन मेरे अनुसार ऑप्शन नंबर यही होना चाहिए। आप लोग देख लीजिएगा इस क्वेश्चन को उनचालीस नंबर में। झारखंड में जो आयोजित हुआ था राष्ट्रीय खेल, उसमें जो है झारखंड टीम का नेतृत्व किसने किया? तो यहाँ पर मेरे अनुसार बिमला लकड़ा होना चाहिए, लेकिन इस क्वेश्चन को आप लोग फिर से देख लीजिएगा। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस, शताब्दी स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? शताब्दी स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? शताब्दी स्टेडियम कहाँ है? तो याद रखिएगा रांची में। चलिए आगे देखते हैं। नई खेल नीति के तहत ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने पर कितनी राशि प्रदान किया जाएगा? झारखंड के नई खेल नीति के अनुसार यदि ओलंपिक में कोई खिलाड़ी गोल्ड मेडल जीतता है तो उसे दो करोड़ रुपया प्रोवाइड किया जाएगा, दो करोड़ राशि प्रदान किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस, झारखंड के विभिन्न खेलों में जीवन भर उपलब्धियों के लिए कौन से पुरस्कार दिया जाता है? तो कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? देखिए अल्बर्ट एक्का अवार्ड। कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? अल्बर्ट एक्का अवार्ड। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निम्न में कौन सर्वे भूमि संबंधित सर्वे नहीं है? निम्न में कौन सा सर्वे भूमि से संबंधित नहीं है? तो ट्रावर्स सर्वे है, थाकवर्स सर्वे है और कैडस्ट्रल सर्वे भी है। तो इनमें से सभी भूमि संबंधित सर्वे है। चलिए आगे देखते हैं। झारखंड क्षेत्र में सबसे पहले मालगुजारी की व्यवस्था कब लागू की गई? झारखंड क्षेत्र में सबसे पहले मालगुजारी की व्यवस्था कब लागू की गई? तो याद रखिएगा सत्रह सौ पैंसठ में। चलिए आप आगे देखते हैं C N T S P T से क्वेश्चन। देखिए सी एन टी की धारा चार में कितने प्रकार के रैयत के बारे में बताया गया? सी एन टी की धारा चार में कितने प्रकार के रैयत के बारे में बताया गया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? तीन प्रकार के रैयत के बारे में बताया गया। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस, सी एन टी के किस अध्याय में भूइहरों तथा मुंडारी खुटकुटीदारों का बंदोबस्त रैयत होने का प्रावधान किया गया? सी एन टी के किस अध्याय में भूइहरों तथा मुंडारी खुटकुटीदारों को बंदोबस्त रैयत होने का प्रावधान किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, धारा अठारह के तहत ऐसा किया गया है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। देखिए सैंतालीस नंबर, सी एन टी की धारा बावन में वर्णित अभिधारी द्वारा लगान का भुगतान कृषि वर्ष के प्रत्येक तिमाही पर कितने किस्तों में किया जाएगा? कृषि वर्ष के प्रत्येक तिमाही पर कितने किस्तों में किया जाएगा? तो आप लोग याद रखिएगा चार किस्तों में किया जाएगा। कितने किस्तों में? चार किस्तों में। चलिए आगे देखते हैं अड़तालीस नंबर, राज्य सरकार किसी राजस्व अधिकारी द्वारा सर्वेक्षण कराने का आदेश दे सकेगी, सी एन टी एक्ट के किस धारा में वर्णन है? तो देखिए अड़तालीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, धारा अस्सी में ऐसा कहा गया है।
चलिए अब आगे देख लेते हैं उनचास नंबर। देखिए क्वेश्चन नंबर उनचास है, सीएनटी एक्ट के किस धारा में यह वर्णन है कि अनुसूचित जनजाति के रैयत की जमीन उसी थाना क्षेत्र में रहने वाले किसी दूसरे अनुसूचित जनजाति के व्यक्ति को उपायुक्त के अनुमति से अंतरित किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये, धारा छियालीस में ऐसा वर्णन है। चलिए अब देखते हैं question number fifty, Santal Pargana settlement regulation act कब पारित किया गया? Santal Pargana settlement regulation act कब पारित किया गया? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ बहत्तर में पारित किया गया। चलिए अब आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन, एसपीटी के किस धारा में वर्णन है कि ग्राम प्रधान किसी प्रकार का पदांतरण का अधिकार नहीं होगा? ग्राम प्रधान किसी प्रकार का पदांतरण का अधिकार नहीं होगा। तो इक्यावन नंबर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर धारा ग्यारह में ऐसा वर्णन है। चलिए देखते हैं बावन नंबर, एसपीटी एक्ट के किस धारा में यह वर्णन है कि किसी रैयत को अपनी निजी जोत पर वृक्ष लगाने, उसे काटने तथा उपभोग करने का अधिकार है। तो ऐसा कौन सा धारा कहता है? बावन नंबर का देखिए, बावन नंबर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये धारा सत्रह ऐसा कहता है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन, एसपीटी एक्ट के धारा 33 के अंतर्गत कितने वर्षों के बंदोबस्त बंजर भूमि को आबाद नहीं किया गया तो बंदोबस्ती रद्द हो सकता है। फिर से क्वेश्चन देख लीजिए, एसपीटी एक्ट के धारा 33 के अंतर्गत कितने वर्षों के बंदोबस्त बंजर भूमि को आबाद नहीं किया गया तो बंदोबस्ती रद्द किया जा सकता है। तो तिरपन नंबर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number C, five year. CNT SPT का most most 150 question, most 150 question का वीडियो अपलोड है, यदि आप नहीं देखें तो इस वीडियो को देख लीजिए। लगभग लगभग सीएनटी एसपीटी का क्वेश्चन नहीं छूटेगा आपसे। सीएनटी एसपीटी का 150 क्वेश्चन का एक वीडियो अपलोड है, पार्ट वन और पार्ट टू करके होगा, आप लोग दोनों वीडियो को देख लीजिएगा। आप लोग प्ले लिस्ट में जाइए और jpsc पेपर टू का प्ले लिस्ट में देखिए कि सीएनटी एसपीटी का डेढ़ सौ क्वेश्चन का वीडियो कहाँ है। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए आगे एसपीटी के धारा 45 में, एसपीटी की धारा 45 के तहत किस माध्यम से लगान चुकाने का वर्णन है? किस माध्यम से लगान चुकाने का वर्णन है? तो याद रखिएगा डाक मनी ऑर्डर। किससे लगान चुकाया जाता है? डाक मनी ऑर्डर से। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन, निम्न में किस जगह से कर्क रेखा नहीं गुजरती? तो ये निम्न में कौन सी जगह से कर्क रेखा नहीं गुजरती? तो आप लोग याद रखिएगा ऊपर से तीनों से गुजरती है, लास्ट का ऑप्शन यहाँ पेटरवार से नहीं गुजरती है। छप्पन नंबर देखिए, झारखंड में वर्षा किस प्रकार की है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी, दक्षिण पश्चिमी मानसूनी। तो दोनों कैटेगरी का वर्षा यहाँ है, दोनों प्रकार के वर्षा झारखंड में होता है। चलिए संतावन देखिए, झारखंड के कितने जिलों में सॉरी, झारखंड के कितने जिले अन्य राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करती है? तो झारखंड में कुल 24 जिला, 24 में देखिए दो जिला सीमा साझा नहीं करती है तो बच गया 22, 22 जिला अन्य राष्ट्र, अन्य स्टेट के साथ, अन्य राज्यों के साथ सीमा साझा करती है। चलिए आगे देखते हैं, जुरासिक युग में लावा के बहाव से निम्न में किसका निर्माण हुआ है? तो जुरासिक युग में लावा के बहाव से राजमहल ट्रैप का निर्माण हुआ है। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ, झारखंड में धारवाड़ कर्म का चट्टान, झारखंड में धारवाड़ कर्म की चट्टान का निर्माण किस क्षेत्र में हुआ है? तो झारखंड में धारवाड़ कर्म का जो चट्टान है किस क्षेत्र में हुआ, आप लोग ऑप्शन देखिए और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कोल्हान पहाड़ी क्षेत्र। निम्न में किस पाठ निम्न में किस पाठ क्षेत्र के प्रमुख पहाड़ियों सानू और सराऊ है? सानू और सराऊ निम्न में किस पाठ क्षेत्र के प्रमुख पहाड़ियां हैं? तो आप लोग याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का ऑप्शन नंबर बी पाट क्षेत्र क्या हो जाएगा, पाट क्षेत्र का मुख्य पहाड़ियां हैं सानू और सराऊ। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ, उत्तरी कोयल नदी का मुहाना, उत्तरी कोयल नदी का मुहाना कहाँ है? उत्तरी कोयल नदी का मुहाना देखना है तो इकसठ नंबर का क्या हो जाएगा, इकसठ नंबर का ऑप्शन नंबर डी सोन नदी, क्या हो जाएगा, सोन नदी। चलिए आगे देखते हैं, झारखंड राज्य, झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो कौन है, मुख्यमंत्री है। तिरसठ नंबर देखते हैं, निम्न में कौन जलप्रपात चतरा में नहीं है? तो गोवा है, तमासीर है, देखिए मालूदह है, हेपाद नहीं है। तो गोवा है, तमासीर और मालूदह है, चतरा में है, हेपाद नहीं है, हेपाद नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, सिक्सटी फोर नंबर देखते हैं, सिक्सटी फोर आप लोग क्वेश्चन देखिए, टाइगर जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? टाइगर जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? टाइगर जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित? तो याद रखिएगा बड़ाकर नदी। कौन सा नदी है? बड़ाकर नदी। चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, झारखंड का औसत वार्षिक वर्षा कितना है? झारखंड का औसत वार्षिक वर्षा कितना है? तो एक सौ चालीस सेंटीमीटर है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ, झारखंड राज्य में किस वर्ष स्टार्टअप नीति का घोषणा की गई? तो झारखंड में किस वर्ष स्टार्टअप नीति का घोषणा की गई? छियासठ नंबर में देखिए ऑप्शन नंबर बी दो हज़ार सोलह में किया गया। अब देखते हैं सड़सठ नंबर, पुनर्स्थापन एवं पुनर्वास नीति के अध्याय तीन में वर्णन है, क्या चीज का वर्णन है? देखिए पुनर्स्थापन एवं पुनर्वास नीति के अध्याय तीन में किसका वर्णन है? सड़सठ नंबर का देखिए ऑप्शन नंबर बी परिभाषाओं का वर्णन है। आगे देखते हैं अड़सठ नंबर, देखिए झारखंड की पहली औद्योगिक नीति कब अधिसूचित किया गया था? झारखंड की पहली पहली औद्योगिक नीति कब अधिसूचित किया गया? तो याद रखिएगा एक मार्च दो हज़ार एक, एक मार्च दो हज़ार एक। चलिए आगे देख लेते हैं उनहत्तर नंबर, झारखंड में किस प्रकार का कोयला पाया जाता है? झारखंड में एंथ्रासाइट और बिटुमिनस दो प्रकार का कोयला पाया जाता है, बाकी और है लेकिन कम मात्रा में, तो मेन जो दो है एंथ्रासाइट और बिटुमिनस।
देखिए फूलो झानो आशीर्वाद योजना का उद्देश्य क्या है? तो फूलो झानो आशीर्वाद योजना का उद्देश्य महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराना, महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराना। झारखंड में मन-, मनरेगा मजदूरों की न्यूनतम मजदूरी दर कितना है? तो न्यूनतम मजदूरी दर कितना है? 225 रुपया। हाल ही में 225 रुपया कर दिया गया। चलिए आगे देखते हैं 72 नंबर में शहीद ग्राम विकास योजना के तहत झारखंड के वीर शहीदों का गांव विकास किया जाएगा। वर्तमान वित्तीय वर्ष में इस योजना का कुल बजट कितना है? तो वर्तमान वित्तीय वर्ष में इस योजना का कुल बजट देखिए option number C five crore है। कितना है? 5 करोड़ रुपया। चलिए आगे देखते हैं 73 नंबर में मसलिया मेगालिफ्ट सिंचाई योजना, मसलिया मेगालिफ्ट सिंचाई योजना निम्न में किस जिले में, निम्न में किस जिले से है? तो मसलिया मेगालिफ्ट सिंचाई योजना का संबंध देखिए दुमका जिले से। कौन सा जिले से संबंध है इसका? दुमका जिले से। 74 नंबर देखिए, निम्न में किस योजना का उद्देश्य सोलर आधारित डीप बोरिंग करते हुए सामूहिक रूप से सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराना है? तो कौन सा योजना है? देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किसान समृद्धि योजना। कौन सा योजना है? किसान समृद्धि योजना। चलिए आगे देख लेते हैं 75 नंबर, निम्न में कौन सी योजना के तहत मिश्रित बागवानी की जाएगी? निम्न में किस योजना के तहत मिश्रित बागवानी की जाएगी? तो याद रखिएगा बिरसा हरित ग्राम योजना। आगे देखते हैं 76 नंबर, बिहार स्पंज एवं आयरन उद्योग कहाँ अवस्थित है? बिहार स्पंज एवं आयरन उद्योग कहाँ अवस्थित है? तो 76 नंबर का क्या हो जाएगा? Option number B, Chandil Seraikela Kharsawan. Chandil Sarai Seraikela Kharsawan में बिहार स्पंज एवं आयरन उद्योग अवस्थित है। चलिए देखते हैं 77 नंबर में, टिस्को में कच्चा कोयला का प्राप्ति कहाँ से होता है? टिस्को में कच्चा कोयला की प्राप्ति रानीगंज और झरिया से होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78, सिंदरी उर्वरक कारखाना, सिंदरी उर्वरक कारखाना वर्तमान में बंद पड़ा है। केंद्र सरकार की घोषणा के अनुसार कब से यह कारखाना फिर से शुरू किया जाएगा? तो याद रखिएगा सितंबर माह, इसी साल 2021 के सितंबर माह से इस कारखाना को फिर से शुरू किया जाएगा। झारखंड में दूरदर्शन केंद्र कौन से पंचवर्षीय योजना के तहत स्थापित किया गया था? तो देखिए कौन सा पंचवर्षीय योजना है? छठी पंचवर्षीय योजना के तहत झारखंड में दूरदर्शन केंद्र की स्थापना किया गया था। चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 80, निम्न में किस राष्ट्रीय राजमार्ग को झारखंड जीवन झारखंड का जीवन रेखा कहा गया? किस राष्ट्रीय राजमार्ग को झारखंड का जीवन रेखा कहा गया? तो याद रखिएगा N H thirty three, N H तैंतीस को। झारखंड क्वेश्चन नंबर 82, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन प्रदेश में निम्न में कौन सा क्षेत्र नहीं आता है? आप लोग ऑप्शन देख लीजिए और ऑप्शन के according option number, option number B सही नहीं है, हजारीबाग इसके अंतर्गत नहीं आता है, बाकी सिंहभूम आता है, संथाल परगना आता है, दक्षिणी रांची आता है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 80, झारखंड में यवगीकृत वन कितने प्रतिशत भूभाग पर फैला हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा 0.14%। क्या हो जाएगा? 0.14%। चलिए आगे देखते हैं, Betla B E T L E, देखिए Betla B E T L E. तो इसमें क्या बोला गया कि बी से क्या डिनोट करता है, तो बी से क्या डिनोट करता है, बाइसन, बियर, ब्लैक टाइगर। तो इनमें से क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये बाइसन। चलिए आगे देखते हैं पचासी नंबर में, राज्य के कितने हेक्टेयर भूमि पर कृषि कार्य संभव है? तो राज्य के कितने हेक्टेयर भूमि पर कृषि कार्य संभव है, तो याद रखिएगा अड़तीस लाख हेक्टेयर पर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियासी, किस वर्ष झारखंड को दलहन उत्पादन के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? किस वर्ष झारखंड को दलहन उत्पादन के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो 2011 में। और 2019 में भी कृषि कर्मण पुरस्कार मिला है, 2019 में भी कृषि कर्मण पुरस्कार मिला है, किस लिए? चावल उत्पादन के लिए। किस लिए मिला है? चावल उत्पादन के लिए। चलिए देखते हैं सत्तासी नंबर, गुमानी जलाशय परियोजना झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो सत्तासी नंबर का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ये और बी दोनों, साहेबगंज और पाकुड़ में। चलिए देखते हैं राज्य के जीडीपी में कृषि का योगदान कितना है? राज्य के जीडीपी में कृषि का योगदान कितना परसेंट है? तो अट्ठासी नंबर का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, सत्रह प्रतिशत। क्या हो जाएगा, सत्रह प्रतिशत। किस वर्ष झारखंड में ऊर्जा नीति की घोषणा हुई? किस वर्ष झारखंड में ऊर्जा नीति की घोषणा हुई? 2012 में। कब हुआ? 2012 में। देखिए नब्बे नंबर में, वर्ष 2010 में झारखंड गंभीर सूखे से प्रभावित रहा, कुल कितने जिलों में सूखे की गंभीर स्थिति बनी रही? तो देखिए कुल 12 जिलों में सूखे का जो स्थिति रहा वो भयावह रहा। अभी तक आप लोग जितने भी क्वेश्चन देखे हैं, यदि पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दस क्वेश्चन और है, देखिए आगे एक एक करके हम लोग सभी क्वेश्चन को कर लेंगे। लेकिन यदि इसका पीडीएफ चाहिए, कुल पंद्रह टेस्ट का पीडीएफ चाहिए तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। Link sorry WhatsApp number description में दे दिया गया, आप लोग उस व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए इक्यानवे नंबर देखते हैं। देखिए इक्यानवे में देखिए झारखंड में किस संस्थान के द्वारा, झारखंड में किस संस्थान के द्वारा भूकंप के लिए शैक्षणिक और तकनीकी कार्यों का संचालन किया जा रहा है? तो इक्यानवे नंबर का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, बीआईटी मेसरा। चलिए देखते हैं झारखंड में एसडीआरएफ का गठन कब किया गया? झारखंड में एसडीआरएफ का गठन कब किया गया? अभी तक झारखंड में एसडीआरएफ का गठन नहीं किया गया है। चलिए आगे देख लेते हैं। बहुत कोई बोलेंगे कि 2016 में किया गया है, बहुत कोई बोलेंगे 2016 में किया गया, बहुत कोई का कहना होगा 2006 में किया होगा, किया गया, लेकिन अभी तक एसडीआरएफ का गठन नहीं है, यही सत्य है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरानवे, देश के कुल जीडीपी में झारखंड का कितना प्रतिशत योगदान है? तो कितना प्रतिशत योगदान है देश के कुल जीडीपी में? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स परसेंट। चलिए आगे देखते हैं, ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में झारखंड का जो धनबाद शहर है कौन से रैंक में है? ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में झारखंड का जो धनबाद शहर है 94 का देख लीजिए ऑप्शन, और ऑप्शन के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अड़तालीसवां नंबर पर। देखिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर किसे नारी रत्न से सम्मानित किया गया? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर किसे नारी रत्न से सम्मानित किया गया? तो आप लोग याद रखिएगा सीमा पासवान। किसे सम्मानित किया गया? सीमा पासवान को। देखिए हाल ही में हाल ही में राज्य सरकार के द्वारा घोषणा किया गया कि निजी क्षेत्रों में कितना प्रतिशत स्थानीय को नियुक्ति होगी। तो देखिए निजी क्षेत्रों में कितना परसेंट स्थानीय को नियुक्ति होगी, तो 75% हाल ही में राज्य सरकार के द्वारा घोषणा किया गया। देखिए इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 में झारखंड का रैंक देश भर में कितना है? तो देश भर में 8 नंबर पर है। कौन सा रैंक है? 8वां नंबर पर। चलिए आगे देखते हैं। 98 वर्ल्ड कप तीरंदाजी में झारखंड से किसका चयन किया गया? वर्ल्ड कप तीरंदाजी में देखिए दीपिका कुमारी, कोमालिका बारी, अंकिता भगत, तीनों का चयन किया गया है। देखिए आगे 99 नंबर में पुस्तक शिखर को छूते ट्राइबल्स के लेखक कौन है? तो पुस्तक शिखर को छूते ट्राइबल्स के लेखक कौन है? संदीप मुरारक्का। कौन है? संदीप मुरारक्का। चलिए आगे देखते हैं आज का अंतिम प्रश्न। इस वीडियो को आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं, हाल ही में किसके द्वारा पुस्तक टोटल नागपुरी और आधुनिक नागपुरी लिखा गया है? तो हाल ही में किसके द्वारा टोटल नागपुरी और आधुनिक नागपुरी लिखा गया? तो 100 नंबर का ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? एस एन पाठक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।